सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलिए और आज की टॉपिक के बारे में हर इंपोर्टन इंफोर्मेशन को जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर जरूर देखेगा आज हम बात करने वाले हैं फैट के बारे में जैसे के हमने अपने लाश्ट वीडियो में प्रोटीन और काप्स के बारे में बात की थी जो हमारे मैक्रो न्यूटियंट है जो कि हमारे बाडी के लिए एक अनदर एनर्जी सोर्स है और हमारा जो brain है 60% brain जो है fat से बना हुआ है तो हमारे brain health के लिए healthy fat बहुत ज़्यादा जरूरी है और हमारे जो vitamin से जो fat soluble vitamin है जैसे के vitamins A, D, E और K इन vitamins को body में absorb करने के लिए और उनको transport करने के लिए भी fat का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है और fat हमारी body को warm रखने में help करता है तो यह सारे fat के important roles है यह जो fat है दो तरह का होता है saturated fat और unsaturated fat जिसे के हम good fat और bad fat भी बोल सकते हैं तो सबसे पहले saturated fat saturated fat जैसे के butter, whole milk इन सब चीजों में saturated fat होता है जो के cholesterol level को raise करता है जिसका हमें बहुत कम use करना चाहिए unsaturated fat जिसे के हम good fat कह सकते हैं जो मिलता है हमें olive oils, avocado, canola oil हमारा homemade देसी घी, nuts, fish oil यह सब जो है unsaturated fat के example से जिसे के हमारा cholesterol level है उसे low करता है और हमें healthy fat कह सकते हैं तो हमारा जो भी fat intake है जरूरी daily fat intake उसे हमें healthy fat से लेना चाहिए अब बात intake की है तो एक और बात है जैसे हमने protein और carbohydrate जो है वो हम देखे तो 1 gram protein और 1 gram carbohydrate से हमें 4 calories मिलती है लेकिन fat जब हम 1 gram fat consume करते हैं तो उसे हमें 9 calories intake हो जाता है 9 calories conserve करते हैं हम जब हम fat का intake करते हैं तो इस बात को हमें ध्यान में जरूर रखना चाहिए जब हम अपना daily fat intake डिजाइन कर रहे हैं और एक और fat हम बताते हैं ओमेगा-3 fatty acid हमारे health के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है ओमेगा-3 fatty acid जो के essential nutrient है that means के हमारी body उसे अपने प्रड्यूस नहीं कर सकती है हमें उसे बाहर से food हमारे food से लेना होता है और उसका जो एक source है वो है fish oil so vegetarian sources बहुत ही कम है और इसलिए हमें उसके लिए supplement हमें लेना चाहिए तो आपके omega-3 fatty acid हमारे brain health के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है हमारे hormonal functions के लिए जरूरी है हमारे cells को healthy active और रखने के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है यहां तक के depression को control करने के लिए cure करने के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है तो इस omega-3 fatty acid के लिए अगर आप non vegetarian नहीं है आप fish oil नहीं डिरेक्ली आप fish नहीं use कर सकते है तो हम जरूर recommend करेगी कि आपको उसका supplement लेना चाहिए और अगर आपको supplementation के बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए which one is the best आपके लिए कौन सा सही रहेगा और और भी fat के बारे में या किसी भी health issues के बारे में अगर आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमें हमारे निचे दियेगे whatsapp number पे contact कर सकते है हम आपको जरूर से help करेंगे we would be more than happy to help you और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे जरूर से like और share किजिएगा thanks for watching our video see you in our next video goodbye